स्वागत है आप सबका civil site knowledge में। आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ घर का नक्शा। ये बहुत ही शानदार प्लान मैं बताया हूँ। अगर आपको ज़रूरत है तो मेरे telegram channel से आप जुड़िए, वहाँ पे जाकर इसका पीडीएफ फाइल ले सकते हैं। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अभी तक आपने civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मैं क्या-क्या बताने जा रहा हूँ, ground floor plan, first floor plan आपका देख रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर प्लान है, साथ में मैं footing लेआउट, ये column डिटेल मैं बताऊंगा कि इसमें कितने के स्टील प्रोवाइड करें, ये पूरा डिटेल। अगर आप सबको ये drawing चाहिए तो प्लीज़ telegram channel से जुड़िए और वहाँ से जाकर इसका पीडीएफ ले लीजिए। ओके, देखिए यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर प्लान है। पहले मैं आपको बता दूँ प्लॉट का साइज क्या है। देखिए ये ईस्ट फेसिंग मकान है। ओके, यहाँ एंट्रेंस मैं प्रोवाइड किया हूँ। ये देखिए जो फ्रंट में जो रोड है ना, यहाँ पे 10 फीट का रोड है, इसलिए मैं यहाँ पे 12 फीट यहाँ से यहाँ तक मैं पूरा गेट प्रोवाइड किया हूँ ताकि फोर व्हीलर इंटर करने में कोई परेशानी ना हो। ओके, आप भी drawing करना, drawing बनवा सकते हैं, मिनिमम चार्ज पे कर दे करके drawing two D plan, three D plan बनवा सकते हैं। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा डिटेल मिल जाएगा, आपका कंटेक्ट डिटेल मिल जाएगा, ईमेल आईडी वहाँ से मेल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं, अपना मिनिमम चार्ज देकर drawing बनवा सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो साइज है प्लॉट का 26 फीट 9 इंच आपका देखिए चौड़ाई है, फ्रंट का चौड़ाई है आपका 24 फीट 2 इंच में ये बना हुआ है। साथ में लेंथ जो है, इसका लंबाई जो है आपका टोटल है 47 फीट। कितना है? 47 फीट। ओके, अब यहाँ पे देखिए मैं तीन तरफ से, ये कॉर्नर फेस मकान है, ये आपको मैं बता दूं कि ये कॉर्नर फेस मकान है, इधर भी रोड है, ये भी रोड है और ये यहाँ भी रोड है। ओके, तो यहाँ पे जो मैं प्रोवाइड किया हूँ, या फ्रंट में 2 फीट ज़मीन छोड़ा हूँ, साइड में भी लगभग 2 फीट और बैक में 1 फीट यहाँ पे बैक में, क्योंकि प्रॉपर ओरिएंटेशन को ध्यान में रखते हुए ये सब डिजाइन किया गया। आज के लोग जो घर बनाते हैं मोस्टली क्या करते हैं कि ज़मीन अपना नहीं छोड़ते हैं और जितना होता है बना लेते हैं घर, और बाद में पछताते हैं कि मुझे घर में रोशनी ही नहीं मिल पा रहा है। इसलिए ये तीन तरफ से आपका इनका ज़मीन छोड़ा गया है, फिर डिजाइन किया गया है। अब देखिए इसका डिस्कस, डिस्कस कर लेते हैं ग्राउंड फ्लोर प्लान। यहाँ पे देखिए ground floor plan main entrance यहाँ से होगा, ये पोर्च है, साथ में यहाँ पे सेफ्टी टैंक होगा। तो पोर्च है 14 फीट इंटू सोलह फीट दस इंच। देखिए 16 फीट 10 इंच क्या है, ये stair वाला एरिया भी आपका, ये फ्लाइट यहाँ से stair स्टार्ट करेंगे, यहाँ टर्न होके ऊपर चले जाएंगे, तो ये वाला फ्लाइट वाला भी एरिया इसी में आ जाएगा ताकि फोर व्हीलर पार्क हो सके, और ये सेफ्टी टैंक यहाँ मिल जाएगा आपका यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे और आप ध्यान दीजिए, दीजिए।
फोर व्हीलर यहाँ पार्क आप कर सकते हैं। मिनिमम आपको साइज चाहिए फोर व्हीलर के, लंबाई जो है होना चाहिए सोलह फीट से कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप पार्क नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इसलिए मैं सोलह फीट दस इंच रखा हूँ। यहाँ पे मेन डोर यानी मेन गेट है, ये इंटर करेंगे, ये हॉल में आ जाएंगे। आपका हॉल है बारह फीट इंटू सत्रह फीट सात इंच का। उसी से अटैच आपका यहाँ पे किचन मिलेगा। ये किचन जो है आपका vastu को ध्यान में रखते हुए ये किचन का डिजाइन किया गया है। ओके, तो ये आपका किचन है आठ फीट एक इंच इंटू बारह फीट का, ये किचन हो गया। साथ में आपका गेस्ट रूम, गेस्ट रूम यहाँ पे देख सकते हैं दस बाई दस फीट एक इंच बाई दस फीट का ये गेस्ट रूम, गेस्ट रूम है। और साथ में आपका एक बेडरूम, ये कॉर्नर पे बेडरूम आपको मिलेगा यहाँ पे। ओके, तो ये बेडरूम आपका है चौदह फुट इंटू दस फीट छः इंच का। और साथ में यहाँ देखिए कॉर्नर पे आपका ये टॉयलेट बाथरूम एरिया पूरा प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे देखिए बाथरूम और टॉयलेट दोनों अलग-अलग है। यहाँ पे देखिए कॉमन बाथरूम है, ये जो हॉल में जो लोग रहेंगे, गेस्ट आएंगे, इनके लिए बाथरूम है, एक टॉयलेट है। और साथ में ये बेडरूम अटैच है, यहाँ पे मास्टर बेडरूम बोल सकते हैं, बाथरूम में इसका टॉयलेट है। तो इसका टॉयलेट का भी साइज सफिशियंट है। ओके, इसके प्रॉपर वेंटिलेशन को ध्यान में रखते हुए यहाँ भी वेंटिलेशन प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पे, यहाँ पे विंडो यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। ये देखिए विंडो है यहाँ पे, इस साइड भी विंडो है, यहाँ भी विंडो है। तो इस तरह से ये ग्राउंड फ्लोर प्लान हो गया। अब देखते हैं फर्स्ट फ्लोर प्लान। ओके, यहाँ पे मैं डिटेल मेंशन कर दिया हूँ कि डोर का साइज क्या है, column का साइज क्या है, यहाँ से आप देख सकते हैं। साथ में आपको ग्राउंड फ्लोर प्लान तो मैं डिस्कस दिया, फर्स्ट फ्लोर प्लान यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो फर्स्ट फ्लोर प्लान है आपका, देखिए ये जो पॉर्च एरिया था ये आपका बेडरूम हो गया। ओके, stair से यहाँ से आएंगे, यहाँ से चढ़ेंगे, यहाँ ऊपर आ जाएंगे, तो ये बेडरूम हो गया। इसका ये बालकनी हो गया। ये जो आपका देखिए फ्रंट में जो मैंने दो फीट ज़मीन छोड़ा था, यहाँ पे इनका ये बालकनी हो गया। साथ में किचन रहेगा, हॉल रहेगा, सेम इधर बेडरूम और गेस्ट रूम, एक यहाँ पे मास्टर, मास्टर बेडरूम आपका एक अधिक हो जाएगा। अब देखिए column layout plan, column layout plan मैं आपको डिस्कस कर दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एज पर ये जो डिजाइन किया गया है जी प्लस टू, यानी ग्राउंड फ्लोर प्लस में दो फ्लोर और बना सकते हैं जी प्लस टू। उसके बेस के अकॉर्डिंग इसमें स्टील प्रोवाइड किया गया है और साथ में आपको footing का साइज प्रोवाइड किया गया है। ये देखिए आपका ए और बी, ये क्या है आपका, ये ग्रिड लाइन है, ये ग्रिड लाइन है। ओके, और इधर का वन टू थ्री ये grid line, centre to centre कितना डिस्टेंस है ये पूरा मेंशन किया गया है। ये footing लेआउट प्लान है, यहाँ पे मैं मेंशन कर दिया हूँ। साथ में यहाँ पे देखिए column का और footing का डिटेल है आपको, ये पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। ओके, अगर आप सबको civil site knowledge से drawing बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कंटेक्ट नंबर दिया हुआ है, वहाँ से कंटेक्ट करके मिनिमम चार्ज सात सौ पचास रुपीज़ में आप घर का नक्शा बनवा सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया टू डी प्लान ए अप टू एक हज़ार स्क्वायर फीट, अगर एक हज़ार स्क्वायर फीट अगर आपका रहता है तो उसमें आप मिन ग्राउंड फ्लोर प्लान आप सात सौ पचास में बनवा सकते हैं। प्लस में एक हज़ार से ज़्यादा रहेगा तो आपका रेट बढ़ सकता है। स्टेयर का डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर कोई भी सिविल से रिलेटेड आपको कोई क्यूरी है तो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं हमेशा सिविल से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ। मेरा एक फिर से एक आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और हमारे telegram चैनल से जुड़िए, वहाँ जब जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ उसका पीडीएफ वहाँ आपको मिल जाएगा। तो इसका पीडीएफ आपको लेना चाहते हैं telegram से ज्वाइन कीजिए, वो मिल जाएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।